कर दोस्तो मैं शोबित आपका स्वायत करता हूं आपके अपने चैनल खाना बनाओ पर दोस्तो अच्छा घाना किसे पसंद नहीं होता बड़ जब अच्छा घाना घर पे ना मिले तो हम लोग अकसर रेस्टरेंट के चक्कर लगाने लगते हैं चलिए दोस्तो आज मैं एक ऐस अपने घर पे बना सकते हैं और रेस्पी का नाम है मलाई कोफता बनाने जा रहे हैं हमार चलिए जान लेते हैं इसके इंगिडियेंट यहां तीन मीडियम प्याज लिए हैं मैंने इसे बारिक काट रखा है उसके बाद मैंने दो मीडियम टमाटर ली है उसमें चार-पांच इलाईची ले रखी है और दो चार हरीमिच ले रखी है इन दोनों मिक्चर को हमें क्राइंड करना है उसके अलाबा मैंने पनीर लिया है करीवन 200 ग्राम पनीर है जिंजर गार्लिक पेसलिया है करीवन हाफ कप प्रॉण फ्रोल लिया है दो बड़े चम्मच बॉइल अलो ल एक चम मच लेनी लाल उन्रोडर, नमक में नमक लेना है, तोन दोस्ति परंच सेट कर्थे आपने पनी पान में ले ले लाना है और इसी में पीन अपनी टमाटर, वलाइची, मिर्च जो हमने लिय थी वी ली डाल देए है मेन हमें इसको बॉयल करना है तो पानी डाल देंगे और इसी के साथ जो हमने काजू बदाम भीगो के रखे थे वह भी इसी में डालते गए अब दोस्तों अब इसको गैस रख दें दें बॉयल होने जब दोस्तों सबसे पहले जो ने पनी लिया था को अच्छे तरह भारिक दोड़ लेंगे अगर द्हान रहे दोस्तों इसका पानी निकल जाए ज्यादा पानी ना रहा है इसमें अगर आपको लगता है इसमें पानी है तो इसको हाथ से निचोड से अगर आज दोस्तों देखे इसका पानी बिल्कुल निकल चुका है विल्कुल ड्राइब हो गया है लेको तो जो दो बॉयल डालू लिए थे आप दोड आलेंगे इसमें इसको अच्छे दे तोड़के ड अच्छे दालना है इसमें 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 के साथ साथ जो कॉण फ्रोल ही अता हमें इसमें इसमें को डालेंगे देनिया पॉर्डर नॉग डालेंगे हम्रेशा और लाल मिर्च पॉर्डर और उपर से गोराट साथ गोरा तरिक घृफनाए highly अब दोस्तोई इसको छाए दो से तैंच आरे मे अच्छो कोफ्ते गड़ी दोपूं करें से बनाया डाल समाइब ते नाल कुफते बनाने चर्ट करेंगे, मैं यहाँ पर ओवल शेप में बना रहा हूं, आप चाहें तो इसको राउंड बना सकते हैं रसगुले की तरह इस देखें कोफते त्यार हैं चलिए भिना देरी करें इसको फ्राय कर लेते हैं इसके लिए तो पड़ाई में तेर डाल लिया और गरम हो गया अच्छा घासा इसमें कोफते हो अंकिलके डाल लेंगे ज्यादा नहीं डालने एक बार में कमी डालने इससे असानी से वन वाई वन ही ठीक जाए इसको हर्की आज पर दिखना है यह ना हो कि ऊपर से तो प्रान हो जाएं लेकिन अंदर से कच्छे रहे हैं तो हमें आज हर्की रखनीए गैस की बार म अगया हो और विदूरा निकाल लेंगी इस घञ तो कर से फ्राइड हो गए है अच्छी तरह इकरें चलिंब बनाते हैं इसकी ग्रिवी आस टामाटर वह अच्छी तरह पॉल सबस्ट अभरा गया है ट्रमाटर भी लाएं घाल गया है इसका पान कि पानिम पानी में ठेकना नहीं है, तब पानी हमें रखना है तो बिल्कुल पानी निकाल लेना है कमसंद दो से चार मड़स को ऐसी रखना है चलनी में थे पानी का निकल जाये पानी हो हटें, तो अप्ट gonna करना है ना करते ही पीचना है नो किहांए के जाख खुल जाएगा यहां हमें ठंडा करना है फिर भी पीचना है छोच्ट छोग में तो कि स्थंदी हो गई है अब नम्बी इस पीचने का देल का ँप प्रेजिटेबल स्टॉक निकला था हुआ यहां पर तलेबस को पीस लेते हैं तो यह पीस किया है बारीक अच्छी तर है इसको इसको बाल में निकाल लेंगे ग्रेवी बनाने के लिए दोसरे सबसे मेलने कड़ाई रखी है तेल डाल लूँगो इसमे अच्छी तर गरम डलें गरम हो चुका है जब से पहले हम चिंजर लाड़ी को पेश्टीया तब दालेंगे ग्रें हल्दी अच्छी बाडर्ल अच्छी तर बूल लेगे तो अच्छी तर बूल लेंगे तो अच्छी तर बूल लेंगे तो समसाले ने तेज छोड़ दिया है अब इसे हमने जो प्यास टमाटर की प्यूरी विनाई थी गोडाल लेंगे तो इसमें दुस्तों हमारे जो पेज़िटे प्यूब पचा तो डाल देंगे तो पास से स्वेटे के लिए इसको फटक के रखेंगे इसे पांड़ी ग्रेवी अच्छी तर पक जागे तो ये इसे ने पर आदे तो आदेगे आदेगे ये दोख्यां आदेगे तो आदेगे एक से दो खॉल आ चुके हैं, अलिए अब इसमें डाल लेते हैं क्रीम जो हमने एक बाउर ली है, फुरी डाल लेंगे कुरेंडर डाल लेंगे अपने धनिया पत्ती जो बारी काट्रक्ट लेंगे करीवन हाफ टेविल स्पून गरम मसाड़ा, तो हमारे मलाई कुफ्ते की गरेवी पक्के त्यार है, तो मलाई कुफ्ता जो हमने यूज करना उसे डायट कड़ाई में नहीं डालना है, जब हम खाने बैठे हैं, सर्फ करने के टाइम हो, तभी उसे बाउल में निकाले हैं, ना तो अगर हम पहले ही कड़ाई में डाल देंगे, तो ज़्यादा गल जाएगा, वो खुल भी सकता है, तो मारे मलाई कुफ्ते की रेस्पी बनके त्यार है, आई होब आपको यी रेस्पी प अगर नाना गुने